भारत ने Nepal को पराजित कर asia cup के सुपर फोर में अपनी जगह बना ली है और इस जीत के बाद एक बार फिर से तैयार हो जाइए कि भारत और पाकिस्तान के बीच होने जा रहा है गदर टू। कब होगा ये गदर, ये आपको बताऊंगा, लेकिन पहले बता दूं कि आप देख रहे हैं न्यूज़ बाइस्कोप और मैं हूं राकेश रंजन। भारत ने Nepal को 10 विकेटों से पराजित कर जो है ग्रुप में एक बड़ी जीत दर्ज की और सुपर फोर के लिए क्वालिफाई कर लिया asia cup के। हालांकि अगर हम इस मैच की बात करें तो भारतीय गेंदबाजों और फील्डर्स ने जो है वो निराश किया, लेकिन अगर इस मैच से हम पॉजिटिव की बात करें तो कप्तान rohit sharma का फॉर्म में आना ये भारत के लिए सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है। इसके अलावा shubman gill के बल्ले का जो सूखा चल रहा था वो भी जो है दूर हुआ है। कल जो है वो बारिश तो हुई ही, बरसे रन भी बल्ले से, किसके किसके, shubman gill और rohit sharma के बल्ले से रन भी बरसे। देखिए जो Nepal की टीम है उसके लिए जो सबसे बड़ा पॉजिटिव है, भले ही वो टूर्नामेंट से Nepal की टीम बाहर हो गई है, लेकिन वो बहुत सारे पॉजिटिव्स लेकर जा रही है। उनके बैटर्स ने, उनके गेंदबाजों ने, सभी ने प्रभावित किया है, उनकी फील्डिंग ने प्रभावित किया है। लेकिन बात हम आज भारतीय टीम के इर्द गिर्द ही रखेंगे और भारत के पॉजिटिव्स की बात करें, वो भी तब जबकि भारत का अब सुपर फोर में जो है वो मुकाबला होने वाला है पाकिस्तान से 10 सितंबर को, और संभवतः ये मैच जो है हम्बनटोटा में खेला जाएगा। अगर हम पॉजिटिव की बात करें तो सबसे बड़ा जो पॉजिटिव है तो वो ये है कि rohit sharma ने फॉर्म वापसी की घोषणा कर दी है। जिस तरह से पहले ओवर में जो है वो करण की गेंदों का सामना कर रहे थे, उस वक्त rohit sharma का तो कॉन्फिडेंस हिला हुआ दिख ही रहा था। मैच देख रहे जो जितने भी दर्शक थे उनका भी कॉन्फिडेंस हिल गया था कि आखिर भारतीय कप्तान को हो क्या गया है। लेकिन फिर जो है वो एक बारिश की बाधा आती है और उसके बाद जब rohit sharma क्रीज पर आते हैं तो वो एक बदले हुए rohit sharma थे, एक अग्रेसिव मूड में आते हैं और उसके बाद उन्होंने कमाल का प्रदर्शन किया। Nepal ने पहले बल्लेबाजी की और 230 रन बनाए, और कोई भी टीम जब भारत जैसे देश के खिलाफ 230 रन बनाए तो आप मान लीजिए कि उसने अच्छी बल्लेबाजी की है। किसी भी कमज़ोर टीम की मैं बात कर रहा हूं, और Nepal ने सवा दो सौ से ज़्यादा रन बनाकर जो है ये साबित कर दिया कि उस टीम में जो है वो प्रतिभा है। दूसरी तरफ भारत के लिए ये चिंता की बात रही, क्योंकि Pakistan की टीम ने Nepal को 100 से कुछ रन ज़्यादा पर ही रोक दिया था, लेकिन उस वक्त Nepal की टीम चेज़ कर रही थी और उस पर जो है भारी लक्ष्य का दबाव भी था। लेकिन बावजूद इसके भारत की फील्डिंग जो है वो निराशाजनक रही। तीन कैच छोड़े गए 26 गेंदों में अगर आप तीन कैच छोड़ देते हैं तो ये आपके लिए जो है, ये तो Nepal का मुकाबला था कि निकल गया, लेकिन अगर किसी बड़ी टीम के खिलाफ आप इस तरह की चूक करते हैं तो फिर आपको इसकी सज़ा भुगतने को तैयार रहना होगा। दूसरी तरफ अगर हम बात करें तो भारतीय स्पिनर्स इस मैच में भारत के लिए पॉजिटिव रहे। ravindra jadeja ने मिडिल ओवर्स में तीन विकेट निकाले और ये एक सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है। देखिए, आमतौर पर ravindra jadeja पिछले कुछ सालों से अगर हम देखें तो वाइट बॉल क्रिकेट में जो है वो रन रोकने का काम करते हैं, लेकिन Nepal के खिलाफ जो मुकाबला हुआ उसमें जो है उन्होंने विकेट निकाले और शार्दुल ने पहला ब्रेक थ्रू दिया था। Nepal ने पैंसठ रनों की ओपनिंग साझेदारी की थी। उसके बाद ravindra jadeja ने तीन विकेट निकालकर मैच में भारत की वापसी कराई। तो ये एक बहुत बड़ा पॉजिटिव है, चूँकि कुलदीप भी लगातार अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं और दोनों ही गेंदबाजों ने 20 ओवर में सिर्फ चौहत्तर रन दिए और तीन विकेट निकले। हालांकि कुलदीप को विकेट नहीं मिला, लेकिन उन्होंने 10 ओवर में चौंतीस रन दिए। देखिए, भारत के जो तेज़ गेंदबाज हैं, जसप्रीत बुमराह इस मैच में नहीं खेल रहे थे उनके पर्सनल कमिटमेंट की वजह से, लेकिन अगर हम जो सिराज और शमी की बात करें तो जो आप रेस्ट देते हैं ना खिलाड़ियों को, वो उसका असर जो है वो दिखा, वो लय में नहीं थे। और इसलिए कहा जाता है कि जब आप लय में हो तो खेलते रहिए। लेकिन यहाँ पर शमी को वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के बाद से रेस्ट दे दिया गया था, अब हो सकता है वो फिट ना हो। सिराज को वेस्ट इंडीज़ में टेस्ट सीरीज़ जैसे ही ख़त्म होता है वापस कर दिया गया था भारत रेस्ट के लिए, जबकि उस वक्त वो कमाल की गेंदबाजी कर रहे थे। तो उस लय को आपने तोड़ा तो उसकी कीमत भी आपको कल के मैच में चुकाते चुकाते आप रह गए, बच गए। ये बात सही है, अगर ये बड़ी टीम होती तो फिर मैच का परिणाम दूसरा आ सकता था। इसी रेस्ट की वजह से बैटर्स अपनी लय खो जाते हैं। तो जब आपसे रन बन रहे हो ना तो बस खेलते रहिए, रेस्ट की सोचिए मत। यही जो है आ, क्रिकेट के जो बड़े-बड़े विशेषज्ञ हैं, सुनील गावस्कर को मैंने कई बार कहते हुए सुना है। खैर, जो चीज़ें हो गई अब उसे वापस तो नहीं लाया जा सकता, लेकिन अभी कुछ मैचेस बचे हैं और चूँकि ये world cup जो है होने वाला है, asia cup के बाद आप ऑस्ट्रेलिया के साथ तीन मैचों की वनडे सीरीज़ खेलेंगे और उसके बाद world cup है, तो आप साथ में खेलते रहें और जो लय है उसे प्राप्त करने की कोशिश करें। इसी कड़ी में जो है rohit sharma ने कल जो है फॉर्म वापसी की घोषणा की और चौहत्तर नाबाद रन बनाए उनसठ गेंदों पर। shubman gill ने भी सड़सठ रनों का योगदान दिया, दोनों ही नाबाद लौटे।
डकवर्थ लुईस मेथड के बाद जो रिवाइज टारगेट था वो 145 रन भारत को बनाना था 23 ओवरों में, जिसे भारत ने आसानी से बना लिया। अब भारत और पाकिस्तान का मुकाबला 10 सितंबर को होना है, तो उसके लिए तैयार रहिए और भारतीय टीम को तैयार होने की ज़रूरत है। जसप्रीत बुमराह तब तक टीम के साथ जुड़ जाएंगे तो वो प्लेइंग 11 में होंगे ही होंगे और वहाँ पर जो है देखना है कि भारतीय टीम दबाव किस तरह से लेती है। आम तौर पर हम देखते थे कि भारत और पाकिस्तान पिछले 3-4 सालों में जब भी खेलते थे तो दबाव पाकिस्तान पर होता था, लेकिन भारतीय टीम ने जो है एक दबाव ओढ़ लिया है, तो उस दबाव को हटाना होगा, खुलकर क्रिकेट खेलनी होगी, क्रिकेट को एंजॉय करना होगा और ऐसा अगर सब कुछ हुआ तो 10 सितंबर को भारत पाकिस्तान को शिकस्त दे सकता है। अभी आपके लिए सूचना ये कि भारत ने नेपाल को पराजित कर asia cup के सुपर 4 में अपनी जगह सुनिश्चित कर ली है। अभी के लिए इतना ही, इजाज़त दें, नमस्कार।
एशवेल रस ये एक ही बॉटल में है। Stress, weakness, acidity, obesity, hair fall, skin की हर परेशानियों का एक ही हल। Ashwell life, diabetes free life.
IIT JEE NEET aspirants के सपने को पंख देने आ गया है कंप्लीट सॉल्यूशन इंस्टीट्यूट। यहाँ है smart classroom, one to one doubt clearing session, ask the expert, video solution और भी बहुत कुछ। मतलब हम करेंगे आपको गाइड, बनेंगे आपके mentor. Foundation classes from class 6 onwards. For your bright future visit Complete Solution Institute.